बुवा ने लोगसवा चुनाओं के बाद बबुवा को धोखा दे दिया तो बबुवा भी अब बुवा को जवाब देने की तैयारी कर रहे हैं अखलेश की पाटी ने इसका ब्लूप्रिंट भी तैयार कर लिया है अखलेश यादो अभी भले ये खामोश नजर आ रहे हूं लेकिन मन ही मन वो बुवा को करारा जवाब देने की तैयारी भी कर रहे हैं दरसल कुछ दिन बाद यूपी की 11 सीटों पर विधान सबा के उपचुना होने हैं अखलेश यादो इसी लड़ाई में अपनी सियासी बुवा को पटकनी दे कर जवाब देने की तैयारी में हैं अखलेश ने ही अपने निताओ को मायावती और उनकी पार्टी के खलाब बयान देने से रोका हुआ है और ये भड़ास निकलेगी विधान सबा उपचुना के नतीजों के बाद अखलेश इस कोशिश में भी है कि वो मायावती का जो वोट बैंक बचा हुआ है उसमें सेदमारी करे लेकिन ये होगा कैसे ये भी बड़ा सवाल है क्योंकि लोग सबा चुनाव में तो अखलेश इदा का वोट बैंक तीन फीसिदी तक घट गया है मायावती ने जब परिवारबाद से पार्टी की राजनीत को जोड़ा तब से ही पार्टी की कुछ वोटर नाराज है और अखलेश यादव उन्हीं वोटर्स को अपने पाले में लाने की कोशिश कर रहे हैं अगर ऐसा हो गया तो अखलेश का मायावती कोई तकड़ा जबाब होगा बीरो रिपोर्ट ओमेच निउज और भी वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं